हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग ठीक होंगे। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में और मैं हूं तनु। फ्रेंड्स, आप अपने बालों को लंबा तो बनाना चाहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आता कि कौन सी चीज़ अप्लाई करें, किस चीज़ से आपके बाल जो है बहुत तेज़ी से ग्रो होंगे। और जिन लोगों का बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है वो यही सोचते हैं कि हम ऐसी कौन सी रेमेडी यूज़ करें जिससे कि हमारा हेयर फॉल रुक जाए। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप बिल्कुल सही देख रहे हैं। आज की जो रेमेडी मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ ये मैं वीक में एक बार ज़रूर करती हूँ, उससे मेरे बाल बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं। साथ ही साथ अगर बालों में थोड़ा बहुत हेयर फॉल भी होता है तो वो भी रुक जाता है। तो आप भी हफ्ते में एक बार इस रेमेडी का ज़रूर से ज़रूर यूज़ करें। अगर आप इस रेमेडी का यूज़ करते हैं तो आपका बालों का झड़ना जो है वो बंद हो जाएगा। गंजेपन के शिकार हो रहे हैं तो धीरे धीरे आपके वहाँ पर बाल उगने लगेंगे। साथ ही साथ अगर आपके बाल नहीं बढ़ते हैं तो आपके बाल भी तेज़ी से बढ़ेंगे। और कुछ लोग कमेंट में कर, बोलते हैं कि दी हमें बिल्कुल आपकी तरह बाल चाहिए, हम बहुत सारी चीज़ यूज़ कर चुके हैं लेकिन हमें कोई भी फ़ायदा नहीं हो रहा है, हमारे बाल नहीं बढ़ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल भी मेरी तरह हो जाए लंबे, तो फ्रेंड्स आज का पैक आप ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करिए। मैं इस पैक को वीक में एक बार ज़रूर से ज़रूर ही अप्लाई करती हूँ। आप कोई भी कोई भी टाइम रख सकते हैं, उसको रात में ओवरनाइट भी रख सकते हैं। और ओवरनाइट नहीं रख रहे हैं तो आप दो से तीन घंटे भी रख सकते हैं। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लूँगी, मैं आपको जल्दी से फटाफट बता देती हूँ कि उस पैक को किस तरीके से तैयार करना है, किस तरीके से एप्लीकेशन करनी है। और फ्रेंड्स, जो भी इंग्रेडिएंट हमने इसमें ऐड किए हैं वो बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, तो आप ज़रूर से ज़रूर यूज़ कीजिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो आगे बढ़ाते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बस मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे, थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स लोगों में भी शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको बाउल और चम्मच लेना है और उसके बाद जो हमें मेन इंग्रेडिएंट लेना है वो लेना है आंवला पाउडर। अगर आपके पास आंवला है आप उसका रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आंवला नहीं है तो आप आंवले पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको ये मेडिकल स्टोर पे इजीली मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच आंवला पाउडर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ हिबिस्कस पाउडर। अगर आपके पास हिबिस्कस पाउडर है तो आप ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर गुड़हल के फूल का पाउडर इसलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये गंजेपन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपको लगता है कि आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ गए हैं, स्कैल्प दिखने लगी है, तो आप गुड़हल के पाउडर का ज़रूर इस्तेमाल करें करें। गुड़हल के फूल का इस्तेमाल करें, गुड़हल की पत्तियों का इस्तेमाल करें, उससे क्या है बाल बहुत जल्दी निकल आते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ हाफ लेमन। मैं यहाँ पर इसका जूस इस्तेमाल करूँगी। कुछ लोग वीडियो में आकर बोलेंगे कि लेमन के इस्तेमाल से बाल सफ़ेद हो जाते हैं तो ये बिल्कुल झूठ है फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि लेमन के इस्तेमाल से आपके बाल जो है सफ़ेद हो जाते हैं। डायरेक्ट लगाना बालों पर वो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन अगर आप किसी चीज़ में ऐड करके लगाते हैं तो वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो मैंने हाफ़ लेमन जूस इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी ऑयल। मैं यहाँ पर कैस्टर ऑयल ले रही हूँ, तो मैं यहाँ पर एक चम्मच कैस्टर ऑयल को ऐड कर दूँगी। कैस्टर ऑयल हमारे पतले बालों को मोटा बनाने में और हेयर को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब इसके बाद भी नेक्स्ट ऑयल ले रही हूँ मैं, वो है जोजोबा ऑयल। ये वर्जिन जोजोबा ऑयल है। इसके भी बहुत सारे बेनिफिट हैं हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए। अगर आपके पास जोजोबा ऑयल है तो आप ले सकते हैं। मैं यहाँ पर दो चम्मच जोजोबा ऑयल ऐड कर रही हूँ। अगर जोजोबा ऑयल नहीं है तो आप इसकी जगह कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोकोनट ऑयल नहीं है तो आप इसकी जगह ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऑप्शन मैंने आपको दे दिए हैं, तो आपके पास जो तेल हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर दही का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि गर्मियाँ हैं तो गर्मियों में दही लगाना बहुत अच्छा होता है, ये ठंडक पहुँचाता है। अगर दही है तो आप दही का इस्तेमाल कर लीजिए, वरना आप पानी का भी इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं। मैं दही उसी हिसाब से इसमें ऐड करूँगी ताकि ये जो पेस्ट है हमारा ज़्यादा पतला ना हो और ज़्यादा भी गाढ़ा ना रहे, जब हमारी आराम से पूरे स्कैल्प पे हो जाए। तो मैं धीरे धीरे करके ही इसमें दही को ऐड कर रही हूँ। आपको ये जो पेस्ट है बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला करना है। इतना भी पतला ना कर लीजिए कि आप अपने बालों में लगाएं तो वो टपके, ठीक है। तो आप इसकी थिकनेस को देख लीजिए कि कितना है, आपको इसी हिसाब से पेस्ट को तैयार करना है। ये पेस्ट जो है हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है पैक लगाने के लिए। लगाना कैसे है, आपको सिर्फ अपने स्कैल्प में मांग कर करके लगाना है अच्छे से। आप चाहें तो इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं, लेकिन बिस्तर गंदे हो जाएंगे तो इसके लिए आप दिन में ही लगाएं। तो आप इसको दो से तीन घंटे ज़रूर अपने बालों में रखें, इतना तो आपको रखना ही है। सिर्फ आधे घंटे रखने से कुछ नहीं होगा। तो आप दो से तीन घंटे आप संडे टू संडे लगाइए। संडे में तो कोई काम नहीं होता, अगर है भी काम तो आप अपने बालों में अप्लाई कर लीजिए और कोई भी काम कर लीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। इससे आपके बाल बहुत ज़्यादा ग्रो होंगे। फ्रेंड्स, हमने इसमें जो भी चीज़ ऐड की है बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव चीज़ें हैं हमारे बालों के लिए। आपके बालों में किसी भी तरीके की समस्या हो तो आप आसानी से उसको ख़त्म कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने पूरे मांग में स्कैल्प में लगा लीजिए, अप्लाई कर लीजिए और उसके बाद जब आपके पूरे बालों में लग जाए तो आप एक बन बना लीजिए। अगर उसके बाद भी आपका थोड़ा सा पेस्ट बचता है तो मेरा थोड़ा सा बच गया है तो मैं इस तरीके से अपने ऊपर ऊपर बालों में अप्लाई कर लूँगी। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर लीजिए। और फ्रेंड्स, आपको ये पैक वीक में एक बार ही लगाना है और जब आप ये पैक लगा लें तो दो से तीन घंटे के बाद आपको माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर देना है। बस इतना सा काम आपको करना है, आपके बाल बहुत तेज़ी से ग्रो होने लगेंगे।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको आज का वीडियो? आई होप आपको पसंद आया होगा, यूज़फुल लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा है तो लाइक ज़रूर करें, बिना लाइक करे बिल्कुल मत जाइए और फ्रेंड्स लोगों में भी शेयर कीजिए। और आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं और आपको अपने बालों में फ़र्क नज़र आता है, आपको फ़ायदा पहुंचता है, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। साथ ही साथ अगर आप इस रेमेडी को लगातार यूज़ करते रहेंगे तो आप बहुत ही जल्दी अपने बालों को ग्रो कर सकते हैं, हेयर फॉल की जो समस्या है वो ख़त्म हो सकती है। फ्रेंड्स, सिर्फ एक बार के करने से नहीं होगा, आपको ये कंटिन्यू करना होगा, तभी आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। कम से कम आप 1 से 2 महीने इस रेमेडी को यूज़ कीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.